हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Tanvikirasoi में। तो आज हम बनाएँगे लच्छा पराठा, वो भी गेहूं के आटे से, बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी। तो चलिए इसे बनाना फटाफट से शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसके लिए ले लिया है दो कप गेहूँ का आटा और अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक डालने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका सॉफ्ट आटा लगाएँगे। इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम आटे को गूँथ लेंगे अच्छी तरीके से, मसल मसल के हमें सॉफ्ट आटा गूँथना है। जैसे हम नॉर्मल रोटी का आटा लगाते हैं ना, बस उसी तरीके से हमें इसे गूँथना है। तो इसी तरीके से हम इसे गूँथ लेंगे। तो आप देख सकते हो आटे को मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से गूँथ लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच रिफाइंड ऑयल। डालने के बाद इसे आटे में अच्छी तरीके से मसलेंगे। एक मिनट तक इसे इसी तरीके से मसल लेना है। मसलने के बाद इसे इस तरीके से ढक के मैंने रख दिया था पंद्रह मिनट तक। तो खोल के इसे फिर से वापस एक मिनट के लिए इसी तरीके से इसे मसलेंगे। तो आप देख सकते हो आटे को मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से मसल के गूँथ लिया है। तो अब हम इसकी लोइयाँ तोड़ेंगे। हमें इसकी लोइयाँ थोड़ी सी बड़ी ही लेनी है, रोटी से थोड़ा सा बड़ी होनी चाहिए। तो इसी तरीके से हम सारी लोइयों को तोड़ लेंगे। तो इतने आटे में मैंने सात से आठ लोई बना के तैयार करी है इसकी। तो इसी तरीके से लोइयों को हम चिकना करके एक प्लेट में रख देंगे। तो ये देखिए मैंने सभी लोइयों को चिकना करके एक अलग प्लेट में रख दिया है। तो एक एक करके इस तरीके से हम पराठे बनाएँगे इसके। तो हम इस पर थोड़ा सा आटा डस्ट करेंगे और अब हम इसे बेलेंगे। हमें इसे ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, मोटा ही रखना है थोड़ा सा, और बड़ी रोटी बेलनी है इसकी। इसी तरीके से हम इसे बेल लेंगे, बड़ी सी हल्की सी मोटी रोटी। तो इसी तरीके से हम इसे बेल लेंगे बड़ी रोटी। तो आप देख सकते हो मैंने रोटी बेल ली है बड़ी सी। तो इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं बेलना है। तो अब हम इस पर लगाएंगे घी, ये देसी घी है। और ध्यान रखें इस पे लगाने के लिए घी थोड़ा सा जमा हुआ लें, उससे ज़्यादा बढ़िया बनता है। तो इसी तरीके से हम सारी रोटी पे इस तरीके से घी लगा देंगे, चारों तरफ अच्छी तरीके से लग जाना चाहिए।
तो आप देख सकते हो चारों तरफ़ मैंने अच्छी तरीके से घी लगा दिया। तो हम इस पर आटा थोड़ा सा इस तरीके से डस्ट करेंगे और इसे चारों तरफ़ फैलाएँगे। और अब हम इसे मोड़ेंगे। तो इस तरीके से हम किनारे से पकड़ेंगे और इस तरीके से मोड़ते जाएँगे। जिस तरीके से मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, ध्यान से देखिए। इसी तरीके से हमें इसे मोड़ना है। तो बस इस तरीके से हम थोड़ा सा इसे लंबा करेंगे खींच के। इस तरीके से बहुत ज़्यादा नहीं खींचना है थोड़ा थोड़ा हम खींच के इसे इस तरीके से लंबा कर लेंगे और इस तरीके से करेंगे थोड़ा सा। और अब हम इसका इस तरीके से लोइयाँ बनाएँगे, रोल करेंगे इसे। तो आप देख सकते हो लच्छा पराठे की लोई बन के तैयार है। ये देखिए, ढेर सारी परतों वाली, आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा इसमें परतें दिख रही हैं। तो इसी तरीके से हम बाकी की सारी बना लेंगे इसी तरीके से। इस पर भी घी लगाएँगे सेम तरीके से। चारों तरफ़ अच्छी तरीके से लगाना है। तो आप देख सकते हो इस पर भी मैंने घी अच्छी तरीके से लगा लिया है। तो अब हम इस पर सूखा आटा डस्ट करेंगे। तो इसी तरीके से थोड़ा सा सूखा आटा इस पर छिड़केंगे और इसे फैलाएँगे। और अब हम इसे इस तरीके से मोड़ेंगे, जैसे कि मैंने पहले ही आपको बताया। और इस तरीके से मोड़ते जाएँगे। बहुत ही आसान है दोस्तों, बहुत ही जल्दी बन के तैयार होता है इसमें, कोई भी दिक्कत नहीं आती, फटाफट से कोई भी बना सकता है। तो इसी तरीके से हम इसे फोल्ड कर लेंगे और अब हम इसे इस तरीके से दबाते हुए इसे थोड़ा सा खींचेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं खींचना है, नहीं तो टूट जाएगा। इसी तरीके से हम इसे खींच लेंगे और अब हम इसे रोल करेंगे इस तरीके से।
इस तरीके से हमें इसे मोड़ देना है। इसी तरीके से बाकी की सारी हम लच्छा पराठे की लोई बना के तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हो बहुत सारी परतें दिख रही हैं। इसी से सारी लेयर खुल के आएँगी हमारे पराठे में। तो इसी तरीके से मैंने तीन लोइयाँ बना के तैयार कर ली है, ये देखिए। और अब हम इसे रखेंगे साइड में और एक एक करके बेलेंगे इसे। थोड़ा सा सूखा आटा आप इस पर डाल लें और इसे हल्के हाथों से बेलना है, ज़्यादा ज़ोर नहीं देना है इस पर हल्के हाथों से ही हमें इसे बेलना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। इसी तरीके से हम इसे हल्के हाथों से बेल लेंगे। तो इसी तरीके से हम इसे बेल लेंगे। तो आप देख सकते हो मैंने इसे बेल के तैयार कर लिया है। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने बेल के तैयार कर लिया है। आप देख सकते हो इतना मोटा मैंने इसे रखा है। तो इधर मैंने गैस पर रख दिया तवा। तवा हमारा गर्म हो चुका है तो इस तरीके से मैंने पराठे डाल दिया है। इसे थोड़ी देर सिकने देंगे एक तरफ़ से और इसके बाद हम इसे पलट देंगे इस तरीके से और नीचे से भी हम इसे सिकने देंगे थोड़ी देर। और अब हम ऊपर से लगाएँगे ऑयल इस तरीके से रिफाइंड ऑयल। आप अगर घी बटर का यूज़ करना चाहते हो तो उसका भी यूज़ कर सकते हो। तो अब हम इसे वापस से पलटेंगे। तो आप देख सकते हो सारी लेयर्स जो है हमारी बहुत ही अच्छे से खुल रही हैं सारे लच्छे। तो इस तरीके से हम इधर भी ऑयल लगा के चारों तरफ़ इसे पलट देंगे, अच्छी तरीके से लगाएँगे चारों तरफ़। और अब हम इसे वापस से पलट देंगे। उलटते पुलटते हुए हमें इसे अच्छी तरीके से सेक लेना है दोस्तों। तो इसी तरीके से हम इसे उलटते पुलटते हुए अच्छी तरीके से सेक लेंगे। तो आप देख सकते हो सारे लच्छे जो हैं हमारे बहुत ही अच्छे से खुल रहे हैं, ये देखिए। तो इसी तरीके से बाकी के सारे पराठे हम सेक लेंगे। तो ये देखिए मैंने पहले ही एक पराठा डाल दिया है और अब हम इसे भी वापस से उलटते पुलटते हुए सेम तरीके से इसे भी सेक लेंगे। इसी तरीके से हमें इसे उलटते पुलटते हुए अच्छी तरीके से सेक लेना है। तो ये देखिए मैंने इसे उलटते हुए अच्छी तरीके से सेक लिया है। इसकी भी सारी लेयर जो है वो खुल गई है, मतलब बहुत ही अच्छे से सेक के तैयार हुआ है दोस्तों। ये देखिए।
इसी तरीके से बाकी के सारे पराठे हमें सेक के तैयार कर लेने हैं। तो उम्मीद है कि आज की ये लच्छा पराठे की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पे क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे। तो आप देख सकते हो सारे पराठे बनके हमारे तैयार हैं, बहुत ही अच्छे से सारे जो लच्छे हैं वो खुल गए हैं। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।